दो हज़ार का नोट है वो बाज़ार से बिल्कुल गायब हो गया।
एकदम गायब हो गया।
आम आदमी के पास भी नहीं दिखता था कहीं।
हम्म।
वो सब स्टॉक हो गया भ्रष्ट अफसरों के पास, भ्रष्ट राजनेताओं के पास, भ्रष्ट कारोबारियों के पास, उनकी तिजोरियों में बंद हो गया।
बंद हो गया।
जहाँ कहीं भी रेड हो रहे हैं तो ये 2000 के नोटों का बंडल उनके घर से मिल रहा है। तो इसीलिए सरकार ने ये फैसला लिया, जो राजनेता चुनाव की तैयारी के लिए 2000 के नोट जमा करके रखे हुए हैं घरों में, उन पर असर पड़ेगा, मगर आम जनमानस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, क्योंकि आम जनता के पास 2000 के नोट हैं नहीं। इससे ज़्यादा रकम अगर किसी के खाते में आती है 2000 के नोटों की, तो उनसे पूछताछ की जाएगी कि कहाँ से आया, कैसे आया। जो डरेंगे, जिनके पास अवैध रूप से जमा है, वो इधर उधर बांटेंगे, अपने लोगों को देंगे या।
Live Bihar में आपके साथ रूपम। 2000 का नोट जिसे बदलने की आखिरी तिथि 30 सितंबर को दिया गया है। चलिए इस मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार प्रवीण बागी हैं। थोड़ा सा हम उनसे जानते हैं कि आखिर 2000 का नोट जो है वो बंद होने से किस पे क्या प्रभाव पड़ेगा, आम जनता पे क्या प्रभाव पड़ेगा, अर्थव्यवस्था पे क्या प्रभाव पड़ेगा, राजनीतिक जो माहौल है वहाँ पर क्या प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि चुनाव भी आने वाला है। आखिर क्या वजह रही है कि 2000 के नोट को एकाएक बदलने की कवायद शुरू कर दी गई है। सबसे पहले तो सर बहुत बहुत आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
और सर 2000 का जो नोट बदला जा रहा है, पहले भी आपने देखा था कि नोटबंदी एकाएक हुआ, उस समय क्या असर हुआ, और फिर यह 2000 का नोट मतलब जो लाया गया उसमें बहुत ही इसकी आ, मतलब चर्चा हो रही थी, बोला जा रहा था कि एक चिप लगाया जा रहा है, कालाबंदी कालाबाजारी जो है वो कम होगा। अब फिर इसे बदलने की बात कही जा रही है, तो क्या असर होगा आम जनमानस पे, राजनीतिक माहौल पे, जो चुनाव आ रहा है उस पर?
देखिए, 2000 का नोट शुरू इसलिए किया गया था कि इससे लोगों को सुविधा होगी कि जो ज़्यादा रकम लेकर के कहीं आते जाते हैं तो उनको जेब में रखने में सुविधा होगी 2000 का नोट। मगर उस समय भी याद कीजिए, बाबा रामदेव ने उसी समय आशंका जताई थी कि इससे काला धन बढ़ेगा और जो लोग जमाखोरी करते हैं, जो लोग पैसा जमा करके अवैध रूप से घरों में रख रहे हैं, उनको सुविधा होगी और ये सारा तिजोरियों में बंद हो जाएगा। और वही हुआ, बाबा रामदेव की आशंका बिल्कुल सही निकली और काला ये जो 2000 का नोट है वो बाज़ार से बिल्कुल गायब हो गया।
एकदम गायब हो गया।
आम आदमी के पास भी नहीं दिखता था कहीं।
हम्म।
पहले तो एटीएम से, बैंकों के एटीएम से 2000 के नोट काफ़ी संख्या में निकलते थे, मगर अब इधर हो ये गया है कि सिर्फ 500 के नोट निकलते हैं।
हम्म। हम्म।
2000 का नोट एटीएम से भी नहीं गायब हो रहा है और सरकार ने दो साल पहले से इसका छाप छापना भी बंद कर दिया था।
मतलब जबरदस्त मतलब जबरदस्त कालाबाजारी उसकी हुई है,
वो सब स्टॉक हो गया भ्रष्ट अफसरों के पास, भ्रष्ट राजनेताओं के पास, भ्रष्ट कारोबारियों के पास, उनकी तिजोरियों में बंद हो गया।
बंद हो गया है।
तो अब ये जब सूचना सरकार के पास मिली, क्योंकि ये देखा गया कि जहाँ कहीं भी रेड हो रहे हैं तो ये 2000 के नोटों का बंडल उनके घर से मिल रहा है, तो इसीलिए सरकार ने ये फैसला लिया कि इस नोट को बंद कर दिया जाए और जिनके पास है वो एक समय सीमा दी गई कि 30 सितंबर तक बैंकों से उसको बदल लें या अपने खाते में जमा कर दें।
हम्म। हम्म।
तो उसमें एक सीमा तय की गई है कि इससे ज़्यादा रकम अगर किसी के खाते में आती है 2000 के नोटों की तो उनसे पूछताछ की जाएगी कि कहाँ से आया, कैसे आया, उनको बताना होगा।
हम्म। हम्म। सर, जब 2000 का नोट जब आया था तो कहा जा रहा था कि उसमें एक चिप लगा हुआ है रहेगा।
ये तो कुछ माने एक अफवाह फैलाई गई कुछ लोगों के द्वारा, ऐसा कुछ था नहीं, क्योंकि ये पता ही नहीं चलेगा नोट कहाँ है, क्यों है, चिप क्यों लगाया जाएगा उसमें।
अच्छा। हम्म।
ये बिल्कुल र्यूमर था एक और इसमें कोई सच्चाई नहीं थी।
आम जनमानस को क्या प्रभाव पड़ेगा इस पर?
आम जनमानस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, क्योंकि आम जनता के पास 2000 के नोट हैं नहीं, उसके पास तो 500 के नोट मिलेंगे, 100 के नोट मिलेंगे, तो इसलिए उसको कोई परेशानी नहीं होगी, उसको चिंतित होने की कोई ज़रूरत नहीं है।
हम्म। हम्म।
हाँ, जो जिन्होंने जमा कर रखा है काफ़ी संख्या में 2000 के नोट अपने बक्से में या तिजोरी में बंद कर रखा है, उनको ज़रूर परेशानी होगी, उनको बैंक जाना होगा, जमा करना होगा, तो वो फिर जवाब देंगे कि कहाँ से आया।
सर, अब अब थोड़ा सा रुख हम राजनीतिक माहौल की तरफ कर लेते हैं, क्योंकि चुनाव भी आने वाला है और लगातार कुछ ऐसी पार्टियां हैं जहां पर ईडी और सीबीआई की रेड पड़ रही है, लेकिन मिल रहा है कुछ भी नहीं। तो क्या ये मतलब जानबूझकर एक सोचा समझा भी ये कदम उठाया हुआ है कि भाई वहाँ कुछ मिल नहीं रहा है तो 2000 का नोट वो तो जरूर बदलने आएगा, नहीं तो फिर उसका पैसा अपने आप खत्म।
अब बिल्कुल जो नहीं जमा करेंगे उनका पैसा ख़त्म हो जाएगा, फिर कहीं फेंका हुआ मिलेगा, जैसे नोटबंदी के समय में बहुत जगह रुपए फेंके हुए मिले, कहीं फाड़ करके फेंके हुए, कहीं बोरा में भर कर, कहीं किसी को बांट दिया लोगों ने, वैसा ही इस बार भी होगा।
हम्म।
जो डरेंगे, जिनके पास अवैध रूप से जमा है, वो इधर उधर बांटेंगे, अपने लोगों को देंगे या किसी दूसरे तीसरे के नाम पर बैंक से।
क्योंकि आप भी सुन ही रहे होंगे कि लगातार ईडी सीबीआई की कहीं कहीं रेड लगातार चल रही है, लेकिन मिल नहीं कुछ रहा है।
नहीं मिल, जहाँ भी जा रही है ईडी और सीबीआई तो वहाँ कुछ ना कुछ तो मिल ही रहा है।
मतलब ज़्यादा वो चांस नहीं है मतलब मिलने का।
हाँ, कहीं ज़्यादा मिलता है, कहीं कम मिलता है। तो सिर्फ नोट ही नहीं, भ्रष्टाचार कई तरह के होते हैं और सारे भ्रष्टाचार की जांच सीबीआई करती है, तो वो अपने ढंग से करती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
कहीं जो सबूत मिलते हैं उसके आधार पर परिणाम पर पहुंचने में देर लगती है, कहीं तुरंत उसका रिजल्ट सामने दिखने लगता है।
चुनावी माहौल जो मतलब चुनाव आ रहा है उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा इसका?
चुनावी माहौल में देखिए, जो राजनेता चुनाव की तैयारी के लिए 2000 के नोट जमा करके रखे हुए हैं घरों में, उन पर असर पड़ेगा। मगर जो पिछला अनुभव हमने देखा है उससे नहीं लगता है कि इसमें किसी को परेशानी होगी।
हम्म।
जिन्होंने काला धन जमा करके रखा है उनको भी परेशानी नहीं होगी, क्योंकि वो खुद नहीं लगाएंगे, दूसरे तीसरे अपने एम्प्लॉइज को लाइन में लगा के Bank में बदलवा लेंगे।
सर, लिमिट भी कुछ किया हुआ है।
तो लिमिट तो मान लीजिए कि जिनके पास पैसा है वो 100 लोगों को लाइन में उन्होंने लगा दिया, लिमिट के अंदर दे दे करके, और उन्होंने लग करके लाइन में चेंज कर लिया, तो पकड़ में नहीं आएंगे।
पैसा देकर।
तो ये बचने का तरीका बहुत है, मगर सरकार अब कितना उसमें सक्षम हो पाती है, जो मंशा है, जिस मंशा से ये रोक लगाया गया है, उसमें कितना सफल हो पाती है ये देखना होगा।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद सर।
तो वरिष्ठ पत्रकार प्रवीण बागी हमारे साथ जुड़े हुए। चलिए, जो मुद्दा था हमारे हमें जानना था कि आम जनमानस पे क्या प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि पहले जो नोटबंदी हुई थी उसमें आपने देखा ही था कि सबसे ज़्यादा प्रभाव आम लोगों पर पड़ा था, क्योंकि वह लाइन में लग कर वो आ, पैसा ये बदलवाने गए थे और किसी किसी का पैसा रह भी गया था। लेकिन इस बार आम लोगों पर ऐसा कुछ भी नहीं प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि गरीब लोगों के पास 2000 का नोट बहुत कम ही मिलते हैं या ना के बराबर ही मिलते हैं। चलिए अब हम इंतजार करते हैं सरकार जिस मंशा से 2000 के नोट को बंद करवा रही है उस पर क्या प्रभाव पड़ता है, रिजल्ट क्या कुछ आता है। तब तक के लिए बने रहें आप Live Bihar के साथ। धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।